नमस्कार दोस्तों, आज जो सब्जेक्ट मैं लेके आया हूँ वो है SUSPENSION, निलंबन। जैसा कि आपको सभी को पता है कि डीआर के ऊपर मैं पहले भी कुछ वीडियोस बना चुका हूँ, जिसमें पहला सबसे पहले मैंने क्विज कंपटीशन बनाया था और उसके बाद फिर डीआर के ऊपर पूरा डीआर समझाने की कोशिश की थी दिसंबर, लास्ट ईयर दिसंबर 2022 में। उसके अंदर मुझे कई लोगों ने बोला कि सर SUSPENSION भी एक अच्छा सब्जेक्ट है, उस पर भी एक डिटेल वीडियो बनाना चाहिए। और एग्ज़ाम में भी मैंने देखा है कि SUSPENSION के ऊपर काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं और SUSPENSION अपने आप में एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट बोला या चैप्टर है। कई लोग रेलवे में या सेंट्रल गवर्नमेंट में भी लोग जो है, सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है SUSPENSIONS में कई लोग आते हैं कई घटनाओं के होने से, और उसको डीलिंग करना या जो कर्मचारी सस्पेंड हो गया है उसको कई तरह के डाउट्स होते हैं रेलवे में भी और बाहर भी। तो SUSPENSION के ऊपर मैंने सोचा बात कर लूँ। और जनरली जो SUSPENSION के रूल है जो रेलवे में भी वही है और सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय के लिए भी लगभग लगभग यही रूल है, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं। तो मैंने सोचा SUSPENSION के ऊपर बात कर लें। जब मैंने पीपीटी बनाने की कोशिश की तो काफ़ी लंबी पीपीटी बन गई, करीब 50 स्लाइड्स हैं इसके अंदर। तो मैंने सोचा कि एक ही बार में लंबा करने से कई लोगों ने मुझे ये भी कहा कि सर बहुत लंबे हो जाते हैं आपके, तो मैंने सोचा छोड़ो दो या तीन पार्ट कर लें। तो कोशिश किया है SUSPENSION को तीन पार्ट में कंप्लीट करूँगा मैं और आराम से समझेंगे। और लेकिन इतना मैं कह दूँ कि SUSPENSION में जो मैंने पीपीटी बनाया है, ये जो कलेक्शन किया मटेरियल, इसके बाद अगर आप मेरे तीनों वीडियोस दे, दे, देख लेंगे SUSPENSION के ऊपर, तो मेरा ये मानना है कि आपको SUSPENSION का जो सब्जेक्ट है काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएगा। As far as exam is concern, या आप डील करते हैं या SUSPENSION में कोई कर्मचारी आ जाता है स्वयं, तो वो अपने लिए भी अगर SUSPENSION के क्या नियम है, क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती है, कहाँ कहाँ उसके इश्यूज रहते हैं, क्या सैलरी मिलेगा, क्या पे मिलेगा, तो काफ़ी सारी बातें इसके अंदर आ जाएगी। तो प्लीज़ आप मेरा वीडियो पूरा देखें, आपको अच्छा लगेगा। तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। तो पहले तो मैं बता दूं आपको SUSPENSION में हम जो भी बात कर रहे हैं क्या क्या पॉइंट डिस्कस करेंगे आगे, क्या क्या नियम है। तो सबसे पहले SUSPENSION क्या होता है। SUSPENSION में एस एफ वन से हम सस्पेंड करते हैं। एक डीम SUSPENSION होता है जिसको एस एफ टू डिटेल में हम बात करेंगे बाद में। फिर एक certificate regarding unemployment during suspension, कोई भी कर्मचारी सस्पेंड हो जाता है तो उसको एक सर्टिफिकेट देना पड़ता है कि वो कहीं रोजगार में लिप्त नहीं है, तभी उसको SUSPENSION अलाउंस दिया जाता है। तो वो एस एफ थ्री भर के देना पड़ता है उसको। उसके बाद review of cases of suspension, कोई भी किसी कर्मचारी को सस्पेंड किया है तो 90 डेज तक वैलिड होता है, उसके बाद वो इनवैलिड हो जाता है, तो आपको उसको रिव्यू करके एक्सटेंड करना पड़ता है। वो एक नियम है, हम बात करेंगे इसके ऊपर। सब्सटेंस अलाउंस क्या होता है, तो SUSPENSION के दौरान जो अलाउंस, जो भत्ता, निर्वाह भत्ता हम करते हैं, कोई कर्मचारी को सैलरी नहीं मिलता है, हम उसको देते हैं सब्सटेंस अलाउंस, निर्वाह भत्ता, तो उसके बारे में नियम बात करेंगे। फिर SUSPENSION के दौरान जो सब्सटेंस अलाउंस मिलता है उसके अंदर क्या क्या कटौती की जा सकती है, क्या ऑप्शनल है, क्या कंपलसरी है, क्या करना का, काटेंगे हम, वो सब बातें करेंगे।
Ex parte proceeding during suspension suspension के दौरान एक पक्षीय कार्रवाई क्या होती है उसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद termination of suspension and treatment of the period of suspension. तो SUSPENSION खत्म जब होता है उसके क्या नियम है, उसके बाद जो सस्पेंड पीरियड है उसको हमको ऑन ड्यूटी मानना है कि लीव मानना है, क्या SUSPENSION पीरियड अगर वैसे ही रह गया तो क्या रहेगा, तो इन सब बातें हम बात करेंगे, क्या उसका ट्रीटमेंट होगा, निलंबन की अवधि का निराकरण बोलेंगे उसको। Suspension, effect of suspension in following matter. कोई कर्मचारी अगर SUSPENSION उसको दिया गया है, अंडर SUSPENSION में है वो, तो उसको ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस किस बेस पे मिलेगा, किस आधार पे मिलेगा, कितना मिलेगा, बोनस के लिए कैसे गणना की जाएगी, बोनस क्या मिलेगा उस पीरियड का, क्वालिफाइंग सर्विस में वो सर्विस काउंट होगी, किन कंडीशन में काउंट होगी, ये बातें हम बात करेंगे। उसके बाद वेरियस मैटर ड्यूरिंग SUSPENSION के अलावा और भी जो मामले रहेंगे, क्या-क्या मामले रहेंगे। Suspension of railway servant lent to other department और official borrowed from other department. कोई भी रेलवे कर्मचारी है वो डेपुटेशन में दूसरे डिपार्टमेंट में दूसरे सरकारी ऑर्गेनाइजेशन में जाता है या दूसरे सरकारी ऑर्गेनाइजेशन से रेलवे में आता है, तो ऐसे मामले में कर्मचारी को SUSPENSION, सस्पेंड करने के क्या नियम है। दूसरा है SUSPENSION के दौरान हेडक्वार्टर क्या रहेगा, headquarter of the suspended railway servant क्या रहेगा। Attendance of the railway employee under suspension, कोई कर्मचारी SUSPENSION में है तो उसको अटेंडेंस लगाने की जरूरत है, ऑफिस आना है नहीं आना, इसके बारे में बात करेंगे। Pass PTOs to railway employees under suspension, suspension के अंदर पास पीटीओ कैसे मिलेंगे। कोई कर्मचारी रेजिग्नेशन देना चाहता है तो उसको एक्सेप्ट करना है नहीं करना SUSPENSION के अंदर। फॉरवर्डिंग ऑफ एप्लीकेशन, कोई भी कर्मचारी है वो एप्लीकेशन देता है आगे, आवेदन को उसको अग्रेषित करना है नहीं करना है। कोई कर्मचारी वॉलंटरी रिटायरमेंट अप्लाई करना चाहता है SUSPENSION के अंदर, कर सकता है नहीं कर सकता है। फिर acting of railway servant place under suspension as a defence helper in departmental proceedings, कोई कर्मचारी SUSPENSION में है अब वो एज ए डीसी काम कर सकता है, डिफेंस हेल्पर काम कर सकता है कि नहीं कर सकता है। और उसके बाद है appeal against the order of suspension, subsistence allowance and pay and allowances for the period of suspension. कोई कर्मचारी SUSPENSION में है तो क्या उसके खिलाफ वो अपील कर सकता है? यहाँ तक तो थोड़ी वो जानकारी लोगों को होगी कि कर सकता है, लेकिन उसके दौरान जो पे अलाउंस मिलता है उसके अगेंस्ट भी वो अपील कर सकता है नहीं कर सकता है, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो मेरे हिसाब से काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स हैं SUSPENSION के अंदर। आपको लगता है SUSPENSION मतलब ठीक है किसी को सस्पेंड कर दिया, उसको सबसे अलाउंस दे दिया, कहानी खत्म, ऐसा नहीं है। काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स हैं जो SUSPENSION के लिए है। तो ये सब देख के ही मुझे लगा कि एक वीडियो बनाना चाहिए इसके ऊपर, तो मैंने आज कोशिश की है, उम्मीद है कि आपको अच्छा लगेगा। तो हम आगे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले SUSPENSION क्या होता है।
तो suspension is an executive action whereby railway servant is temporarily kept out of duty pending final action against him for criminal offence or act of indiscipline, misconduct etcetera. Suspension pending department inquiry is a safeguard against the government servant interfering with and hampering the preliminary investigation and tampering with material evidence, oral and documents. तो SUSPENSION के बारे में कईयों को गलतफहमी है सस्पेंड कब किया जाना चाहिए, कब नहीं किया जाना चाहिए। तो उसमें लिखा हुआ है कि निलंबन एक कार्रवाई है जिसके तहत रेलवे कर्मचारी को अस्थायी रूप से ड्यूटी से बाहर रखा जाता है। तो जो मेन स्पीड है कर्मचारी को सस्पेंड करने का, हालाँकि कई बार मैंने देखा है कि हम कई बातों में गुस्से में ऑफिशियल जो है सस्पेंड कर देते हैं, कई दूसरे कारणों में सस्पेंड करते हैं, लेकिन सस्पेंड का जो मेन उद्देश्य है, मेन स्पिरिट है, उसकी जो आत्मा है, जो स्पिरिट है उसके पीछे धारणा वो ये है कि SUSPENSION करने के पीछे रीजन ही होना चाहिए कि हम उस कर्मचारी को ड्यूटी प्लेस के आसपास नहीं रखना चाहते हैं, कि इसको ऑफिस नहीं आने देना चाहते, इसलिए हमको सस्पेंड करना है। क्यों नहीं आने देना चाहते? कि कर्मचारी कोई ऐसे मामले में लिप्त है जिससे कि वह अगर ऑफिस आता है तो वो जो एविडेंस है, ओरल है चाहे डॉक्यूमेंट्स है, उनके ऊपर वह खतरा है कि वह एविडेंस के साथ छेड़छाड़ कर सकता है या जो गवाह है उनके ऊपर वो प्रेशर कर सकता है। तो इन सभी कारणों से कर्मचारी को सस्पेंड किया जाता है कि ताकि वो ऑफिस ना आए। कई बार मैं बता दूँ आपको, कई लोगों को ये डाउट है कि SUSPENSION में ऑफिस आना है कि नहीं आना है, तो मैं क्लियर कर दूँ, SUSPENSION का मतलब ही होता है कि आपको प्लेस ऑफ ड्यूटी से बाहर रखा जाता है। तो कोई कर्मचारी को अगर सस्पेंड किया जाता है तो वह SUSPENSION के दौरान अपने घर पर रहेगा, हेडक्वार्टर छोड़ नहीं सकता। आपको रहना हेडक्वार्टर पर ही है, लेकिन आपको ऑफिस में नहीं आना है। ये SUSPENSION के ऊपर मेन बात है आपकी। अब आगे हम कहते हैं suspend authority competent to place a railway servant under suspension. कोई भी कर्मचारी को सस्पेंड आपको करना है तो कौन करेगा? The classes of railway servant whom may place under suspension and the authority by whom they may be so placed shall be specified in rule, uh, schedule 1 2 3. हमारा जो डीआर मैनुअल आप देखेंगे 1968 गूगल में सर्च करेंगे तो लास्ट में आपका जो है शेड्यूल आएगा, उसमें आपको बताया गया है कि क्या कौन SUSPENSION करता है। फिर भी मैंने कोशिश की है बताने की, ये इसके अंदर ये देखिए हमारा शेड्यूल 2 है ये, ऐसे शेड्यूल 1, शेड्यूल 2, शेड्यूल 3, शेड्यूल 4, तो अलग अलग कोई रेलवे बोर्ड में काम करते हैं उनके लिए अलग शेड्यूल है, गजेटेड ऑफिसर के लिए अलग शेड्यूल है। ये जो शेड्यूल 2 है ये आता, ये लागू होता है non gazetted staff of zonal railway, Chittaranjan locomotive works, diesel locomotive works, integral coach factory, rail rail well factory, metro railway, diesel locomotive, diesel loco modernisation workshop Patiala, rail coach factory Kapurthala, railway electrification projects and metropolitan transport project. ये जो सर्टेन है इसमें मैक्सिमम जो जोनल रेलवे आ जाता है, तो मैक्सिमम जो हमारा रेलवे है वो जोनल रेलवे में। बाकी जो शेड्यूल है वो एक शेड्यूल गजेटेड के लिए होता है, सिर्फ कुछ अलग आर आर रेलवे बोर्ड उनके लिए होता है। तो ये जो मेन हमारा जो है शेड्यूल 2 जो है वो जनरली जोनल रेलवे में मैक्सिमम हमारे रेलवे एम्प्लॉय काम करते हैं उसके लिए। तो मैं बता दूं, आप देखिए सीरियल नंबर 1 आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये, ये सीरियल नंबर 1 है। इसमें लिखा authority empowered to place railway servant under suspension और to impose penalties under rule six. Penalties की हम बात नहीं कर रहे हैं, मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ। यहाँ से SUSPENSION की बात करेंगे। Senior supervisor incharge with grade pay 42 and above. तो ये इंचार्ज की बात हो रही है, 42 ग्रेड पे की बात नहीं हो रही। जो भी इंचार्ज में अगर मान लो उस यूनिट में 42 वाला इंचार्ज है या 46 वाला इंचार्ज होता है, आजकल तो 48, 54 भी आ गया है। तो इसमें लिखा हुआ all staff who are 3 grades below and lower than the disciplinary authority, 3 grade below को कर्मचारी को सस्पेंड कर सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है आपका कॉलम नंबर 4 में आप देखिए, पेनल्टीज पहले लिखी हुई है सब में, यहाँ पर भी और नीचे भी, हर जगह पेनल्टीज लिखी हुई। मैं पेनल्टी की बात ऑलरेडी मैं कर चुका हूँ, यहाँ हमसे SUSPENSION की बात करेंगे। तो यहाँ लिखा हुआ है पेनल्टी स्पेसिफाई 1 टू 4, ये आप दे सकते हैं उनको 3 ग्रेड बिलो को। एंड यहाँ लिखा हुआ and suspension subject to report to divisional officer और assistant officer incharge within 24 hours in case of group C staff. तो इसमें कहा गया है कि सस्पेंड कर सकते हैं, लेकिन उनको रिपोर्ट करना पड़ेगा divisional officer, assistant scale officer को। क्यों करना पड़ेगा मैं आपको बताता हूँ आपको। उसके बाद यहाँ असिस्टेंट स्केल ऑफिसर का बताया हुआ है, ये staff with grade pay of up to and including 2400, GP 2400 मतलब हमारा हो जाएगा लेवल 3 आ जाएगा आपका, लेवल 3, एक मिनट, अ, लेवल 3 हमारा 2000 और चौबीस सौ, लेवल 4 होगा ये हमारा। तो इसमें लिखा हुआ है penalty specified in class 1 to 5 and suspension also. तो असिस्टेंट स्केल ऑफिसर जो भी होंगे अप टू लेवल 4 वो सस्पेंड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे 3 नंबर में सीनियर स्केल ऑफिसर के बारे में बताया गया है, ये जो लेवल 5 है, 2800 ग्रेड पे लेवल 5 तक के कर्मचारी को सस्पेंड कर सकते हैं। तो ये इसके आगे और भी आप नीचे जाएँगे तो आपको बताया हुआ है कि जे ग्रेड कहाँ से है, जे ग्रेड जनरली सभी ग्रुप, अ, ग्रुप सी स्टाफ को कर सकते हैं। तो ये जो अब मैं बता दूँ, यहाँ पे लिखा हुआ है and sub subject to report to divisional officer. इसके बारे में जरा बता दूँ कि हमारे यहाँ पे एक SUSPENSION में जैसे मैंने बताया था कि एसओपी में बताया हुआ है कि कौन किसको सस्पेंड करता है, तो SUSPENSION के लिए जो मिनिमम अथॉरिटी है वो असिस्टेंट स्केल ऑफिसर है, बता दूँ आपको यहाँ से। तो रेलवे में एक प्रोविजन ये है कि अगर कोई भी कर्मचारी को सस्पेंड किया जाता है, अगर वो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी नहीं है तो भी सस्पेंड कर सकता है, लेकिन उसको अपने जो भी हायर अथॉरिटी को रिपोर्ट करना है, ये एक प्रोविजन है। उस प्रोविजन के तहत यहाँ जो serial number 1 column number 1 में बताया हुआ है, सीनियर सुपरिटेंडेंट, सीनियर सबॉर्डिनेट जो भी है हमारे 42 एंड 46 में वो सस्पेंड कर सकते हैं, लेकिन they are not empowered to suspend any employee as per this SOP. So if they want to suspend any employee they have to suspend and then immediately report to the divisional officer and assistant officer within 24 hours of the suspension of the employee. तो ये आपके लिए नियम है कि आप सीनियर सुपरवाइजर जो है SUSPENSION के लिए अथॉरिटी नहीं है और करते हैं तो उनको रिपोर्ट करना पड़ेगा 24 घंटे के अंदर, ये एक नियम है। तो इसके बाद हम आगे चलते हैं। प्रोवाइडेड इन एक्सेप्शन, ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है provided in exceptional circumstance any authority specified in any of the schedule may place any subordinate railway servant specified therein under suspension. Provided further the where any action is taken under the foregoing proviso, the authority confirmed concerned shall Forthwith report to the authority competent to place such railway servant under the suspension the circumstance in which the order was made and obtained his approval. Hindi में ये लिखा हुआ है कि असाधारण परिस्थिति में किसी भी अनुसूची में निर्देश कोई भी प्राधिकारी उसमें निर्देश किसी भी अधीनस्थ रेलवे कर्मचारी को निलंबित कर सकता है, बशर्ते जहाँ पूर्वगामी प्रावधान के तहत कोई कर्मचारी कार्रवाई की जाती है, संबंधित प्राधिकारी ऐसे रेलवे कर्मचारी को निलंबित करने के लिए सक्षम अधिकारी को तुरंत रिपोर्ट करेगा, जिन परिस्थितियों में आदेश दिया गया उसकी मंजूरी प्राप्त करेगा। इसका मतलब ये मैं दोबारा बता दूँ, यहाँ सिर्फ़ ये लिखा हुआ है रिपोर्ट करें, यहाँ नहीं लिखा हुआ है असिस्टेंट स्केल ऑफिसर में। इसका मतलब ये है कि असिस्टेंट स्केल ऑफिसर जो है अप टू लेवल फोर सस्पेंड को कर सकते हैं, लेकिन मान लीजिए असिस्टेंट स्केल ऑफिसर को लेवल फाइव को सस्पेंड करना है तो उसको पास पावर नहीं है, लेकिन ये जो हमारा पैरा है इसके हिसाब से वो किसी को भी सस्पेंड कर सकता है, इवन फोर्टी सिक्स को भी कर सकता है। लेकिन वो सस्पेंड करने के बाद इवन हमारे जो सीनियर स्केल ऑफिसर है वो अट्ठाईस सौ यानी लेवल फाइव को सस्पेंड कर सकता है, लेकिन अगर वो forty two GP level six और लेवल सेवन को भी सस्पेंड करता है तो उसको जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है एसओपी के हिसाब से उस अथॉरिटी को रिपोर्ट करके और सरकमस्टेंसेस बताने पड़ेंगे क्यों सस्पेंड किया और फिर उसका अप्रूवल लेना पड़ेगा। यानी कि शेड्यूल के हिसाब से आप सस्पेंड के लिए एक अथॉरिटी अगर वो करता है अच्छी बात है, अगर वो नहीं उससे अगर लोअर अथॉरिटी करती है तो कर सकती है, ये हमारा para four of D R rule nineteen sixty eight बोलता है। तो ये नियम आपको जानकारी होना चाहिए कि जो अथॉरिटी प्रिस्क्राइब किया उससे लोअर अथॉरिटी भी किसी भी अथॉरिटी को अब सस्पेंड कर सकती है, लेकिन वो जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी सस्पेंशन है उसको रिपोर्ट भेजेगी और वहाँ उसका अप्रूवल लेगी, साथ में सर्कमस्टेंसेस बताएगी कि किन सर्कमस्टेंसेस में आपको सस्पेंड करना पड़ा। तो ये मैं समझता हूँ आपको काफी डिटेल में बताया तो समझ में आ गया होगा। ये हमारा एसओपी ऑलरेडी हो गया है। इसमें अगली बात है, it is not a penalty under railway servant discipline appeal rule. यह रेलवे सेवक अनुशासन और अपील नियमों के तहत कोई शास्ति नहीं है। ये एग्जाम में भी क्वेश्चन आता है कि whether suspension is a penalty, true false आता है, तो सस्पेंशन जो है वो पेनल्टी नहीं है। अब आता है effect of suspension in following matters. Suspend किसी कर्मचारी को किया है तो उसको ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस के मामले में क्या है, तो हमारा रेलवे बोर्ड ने RB two zero three by two thousand three and recently seven PC में भी आरबी अस्सी बाई दो हज़ार सत्रह, eighty by two thousand seventeen में एट्टी नंबर का आरबी निकाला है, जिसमें कहा गया है सस्पेंशन में कोई भी कर्मचारी होता है तो उसको जो है ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस प्रोपोर्शनेट मिलेगा। प्रोपोर्शनेट का मतलब ये हुआ है कि कोई भी कर्मचारी है अगर पंद्रह दिन सस्पेंड रहता है तो उस महीने का आधा ही मिलेगा, और अगर दस दिन रहता है तो दस दिन का वन थर्ड मिलेगा। एक दिन होता है तो एक दिन का हम प्रोपोर्शनेट निकालेंगे, अनुपातिक रूप से उसको हम कम करेंगे जितने दिन वो सस्पेंड रहा। और इसमें क्लेरिफिकेशन ये भी है कि कई बार ऐसा हो सकता है कि मान लीजिए कोई कर्मचारी पंद्रह दिन सस्पेंड रहा और बाद में वो आगे जाके SUSPENSION नल एंड वॉइड हो गया, उसको पूरा पीरियड को ड्यूटी माना गया है, तो भी रेलवे बोर्ड का नियम है कि आपको उस दौरान चूंकि ऑफिस नहीं आना पड़ा तो SUSPENSION के दौरान आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंस का भत्ता नहीं मिलेगा। तो आप बाद में ऑन ड्यूटी हो भी जाते हैं वो पीरियड पूरा, तो भी आपका प्रोपोर्शनल जो दिया गया है वो आप, आपको वापस नहीं मिलेगा। तो SUSPENSION में एक बार आपको कम हो गया तो कम हो गया। बोनस और क्वालिफाइंग सर्विस के मामले में सेम नियम है कि अगर जो भी बोनस होता है वो रेलवे सर्वेंट या तो ड्यूटी पे होना चाहिए, छुट्टी पर होना चाहिए। तो उस पीरियड के लिए ही आपका SUSPENSION पीरियड के दौरान अगर SUSPENSION पीरियड खत्म हो गया है, उसका जो हमने निराकरण किया है, अगर वो SUSPENSION पीरियड के बाद में अगर ऑन ड्यूटी ट्रीट होता है या कोई भी लीव होता है, अगर मान लीजिए मेजर पेनल्टी भी आती है, तो फिर SUSPENSION पीरियड जो है हम उसको ऑन ड्यूटी ट्रीट करते नहीं है, तो वो फिर वो कर्मचारी अगर लीव अप्लाई करता है तो फिर लीव के हिसाब से उसको हम बोनस भी देते हैं और वो सर्विस क्वालिफाइंग सर्विस में भी काउंट होती है। पर एक कंडीशन है, कई बार SUSPENSION पीरियड जो होता है वो मेजर पेनल्टी होने के बाद कर्मचारी लिखित में नहीं देता है कि सर मुझे लीव जो है छुट्टी में कन्वर्ट कराना है, तो SUSPENSION पीरियड SUSPENSION पीरियड ही रह जाता है सर्विस शीट में। या फिर कर्मचारी के पास छुट्टियां नहीं होती है तो कर्मचारी अगर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव या L W P leave without pay treat कराता है, तो इन दोनों कंडीशन में या तो SUSPENSION पीरियड SUSPENSION ही रह जाए या SUSPENSION पीरियड जो है लीव विदाउट पे में अगर कन्वर्ट होता है, तो दोनों मामले में बोनस और क्वालिफाइंग सर्विस के रूप में वो पीरियड काउंट नहीं होगा, उतना प्रोपोर्शनेट क्वालिफाइंग सर्विस आपका कम हो जाएगा, बोनस भी उतना कम हो जाएगा। तो ये इफेक्ट है आपका SUSPENSION के मामले में कि ट्रांसपोर्ट अलाउंस का क्या रहेगा, बोनस कैसे मिलेगा और क्वालिफाइंग सर्विस कैसे मिलेगा। अगला पॉइंट है circumstances under which railway servant may be placed under suspension. Railway सेवक अनुशासन एंड अपील नियमावली के नियम पांच, एक तो मैं बता दूं SUSPENSION जो है हमारा डीआर रूल फाइव के तहत गवर्न है। ये क्वेश्चन में पूछा सकता है एग्जाम में कि डीआर रूल SUSPENSION हम अंडर विच डीआर रूल ये लागू करते हैं, तो ये हमारा रूल फाइव आ जाएगा, तो फाइव के अंदर अलग नियम है। तो इसमें लिखा हुआ है कि railway servant may be placed under suspension in the following circumstances. एक रेलवे सर्वेंट को निम्नलिखित परिस्थितियों में निलंबित किया जा सकता है। हम कब कब किस किस कर्मचारी को, किस कर्मचारी को निलंबित करेंगे। पहला तो है where where a disciplinary proceeding against him is contemplated और इज पेंडिंग, जहां उसके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई पर विचार किया जा रहा है या लंबित। कोई भी कर्मचारी के खिलाफ कोई हम बड़ा गंभीर मामला है और उस पर हम विचार करें कि हम उसके खिलाफ एक्शन लेना है या ऑलरेडी कोई पेंडिंग है तो हम उसको सस्पेंड कर सकते हैं। Where in the opinion of authority competent to place a railway servant under suspension if he is engaged himself in activity prejudicial to the interest of the security of the state. जहां किसी रेलवे कर्मचारी को निलंबित करने के लिए सक्षम अधिकारी के राय में वह राज्य की सुरक्षा के हित में प्रतिकूल गतिविधियों में शामिल हो गया है। यदि लगता है कोई कर्मचारी है वो देश की या राज्य का मतलब देश या राज्य जो भी है वह वो एंटी सोशल एक्टिविटीज या एंटी नेशनल एक्टिविटीज में अगर लिप्त है तो फिर उसको सस्पेंड किया जा सकता है। इसके बाद लास्ट है where case against him in respect of any criminal offence is under investigation, inquiry और ट्रायल। जहाँ किसी आपराधिक मामले में उसके खिलाफ कोई मामला जाँच, पूछताछ या परीक्षण, किसी कर्मचारी के खिलाफ अगर क्रिमिनल केस के मामले में कोई इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, पेंडिंग है, ट्रायल में है, तो उसको भी इसको सस्पेंड किया जाता है। ये तीन कंडीशन जो मेन कंडीशन है वो तीन कंडीशन है। इसके अलावा और भी कंडीशन है जो बता दूँगा आपको। तीन कंडीशन आपको डीआर रूल में मिल जाएगी, तो ये तीन कंडीशन जनरली सबको याद होती है, लेकिन इसके अलावा जो कंडीशन है वो जनरली बहुत कम लोगों को मालूम होता है। ये मास्टर सर्कुलर में डिटेल में बताया हुआ है, तो मैंने सोचा आज पूरा हम इस पर डिटेल पे बात करेंगे SUSPENSION के ऊपर। In the following circumstances, a disciplinary authority may consider it appropriate to place a railway servant under suspension. These are only intended for guidance, should not be taken as mandate. ये सिर्फ एक गाइडलाइंस के रूप में बताया गया है, उदाहरण के लिए बताया, इसको आप बिल्कुल सीरियसली मतलब मैंडेटरी नहीं करना है, लेकिन एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। पहला ये है, cases where continuation in office of the railway servant will prejudice the investigation, trial और any inquiry. For example apparent tampering with the witness and documents. में कहा गया ऐसे मामले में जहाँ रेलवे कर्मचारी के पद पर बने रहने से जाँच, मुकदमे या किसी पूछताछ पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। उदाहरण के लिए गवाहों, दस्तावेज के साथ छेड़छाड़। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि किसी भी कर्मचारी को SUSPENSION के लिए जो मेन स्पिरिट है, मेन जो रीजन है, जो मुख्य कारण है, वो यही है कि कर्मचारी के लगातार ऑफिस में बने रहने से उसके खिलाफ जो इन्वेस्टिगेशन, पूछताछ, छानबीन जो चल रही है उस पर कुछ बाधा आ सकती है। साथ ही वह उस पर शंका की जा सकती है कि वह जो गवाह है, दस्तावेज उसके साथ छेड़छाड़ ना करे, कर दे, कर दे, तो ऐसा मामले में अगर डाउट है तो उसको सस्पेंड किया जाता है। ये मेन मुख्य कारण है SUSPENSION का। इसके बाद where the continuous in office is likely to serious subvert discipline in the office in which the railway servant is working. ये भी एक बहुत बड़ा आरोप, आदत, अ, कारण हो सकता है कि जहाँ पद पर बढ़े रहने से उस कार्यालय में अनुशासन गंभीर रूप से नष्ट होने की संभावना है जिसमें रेलवे कर्मचारी काम कर रहा है। तो कई बार कर्मचारी जो होते हैं वो थोड़ा से एडामेंट टाइप के और बहुत ही, क्या मैं बोलूँ, शब्द नहीं मेरे पास, कि पूरा मामला माहौल काफी खराब हो जाता है, अनुशासन आपका खराब हो जाता है, बार बार वो आपके काम में दखलंदाजी दे रहा है, आपको जबरदस्ती ऑफिसर से झगड़ा कर रहा है, आपके सुपरवाइजर से झगड़ा कर रहा है, इनडिसिप्लिन पैदा कर रहा है, तो ऐसे मामले में भी सस्पेंड करना उचित रहेगा। तीसरा, where the continuation office the railway servant will against the wide public interest, for example, that is a public scandal and it is necessary to place a government servant under suspension to demonstrate the policy of government to deal strictly with the officers involved in the such scandal, particularly corruption. कई बार आपने टीवी में देखा होगा कि कई घोटाले की जाँच हुई, इस तरह का मामला उजागर हुआ, तो भी कर्मचारी को सस्पेंड किया जाता है। बाद में हम देखते हैं कि वो कर्मचारी वाकई उसकी गलती थी नहीं थी, वो अलग इशू है, लेकिन इमीडिएटली अगर इस तरह का मामला उजागर होता है तो इन द इंटरेस्ट ऑफ सार्वजनिक हित में, तो यानी कि लोगों को एक मैसेज जाए कि देखिए इस तरह का बड़ा गंभीर मामला, गबन घोटाला का मामला आया तो हमने उसके खिलाफ सीरियस एक्शन लिया है, हम सरकार उसको टॉलरेट नहीं करेगी। तो जहाँ सार्वजनिक हित का मामला है और आपको ये दिखाना, सरकार को अपनी नीतियाँ स्पष्ट करनी है, भाई हम कोई भी कर्मचारी है वो इस तरह के मामले में लिप्त है तो हम उसके खिलाफ वो सीरियस एक्शन लेते हैं, ये हमारी नीति है। ये दिखाने के लिए, ये प्रदर्शित करने के लिए भी, पब्लिक को बताने के लिए भी, देखिए एक बंदा इस तरह का मामले में लिप्त था, हमने उसको सस्पेंड कर दिया, उसके खिलाफ सीरियस एक्शन ले रहे हैं। तो इस तरह के मामले में भी सस्पेंड किया जा सकता है। चौथा है where allegation have been made against the railway servant and the preliminary inquiry has revealed that case exists prima facie which would justify in initiation of criminal proceeding against him and where such proceedings are likely to end in his conviction and or dismissal, removal, compulsory retirement from the service. जहाँ रेलवे कर्मचारी के खिलाफ आरोप लगाए गए हैं वहाँ प्रारंभिक जांच में पता चलता है कि प्रथम दृष्टया ये एक मामला मौजूद है जो उसके खिलाफ आपराधिक आपराधिक कार्रवाई शुरू करने को उचित उचित ठहरा गया है। तो कई बार कुछ ऐसे मामले होते हैं जिसमें कर्मचारी लिप्त पाया जाता है, जिसमें प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन जो होती है, प्रथम दृष्टया जो जांच होती है, फैक्ट फाइंडिंग इंक्वायरी हम बोलते हैं रेलवे में, या प्रिलिमिनरी इंक्वायरी बोलते हैं, उससे लगता है कि इसके खिलाफ एक क्रिमिनल केस इनिशिएट किया जाता है। जैसे कोई बहुत बड़ा गंभीर गबन का मामला है, फ्रॉड का मामला है, या कई इस तरह के मामले हैं, उसमें लगता है कि इसके खिलाफ जो है क्रिमिनल केस लगता है, बनता है मामला है, या फिर ऐसा लगता है कि डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग हम करेंगे तो इसका क्लियर मामला है जिसमें इसको रिमूवल, डिसमिसल या कंपलसरी रिटायरमेंट दिया जाएगा। तो इस तरह का मामला आपको फैक्ट फाइंडिंग इंक्वायरी या प्रिलिमिनरी इंक्वायरी में आपको लगता है कि ये मामला काफी गंभीर है और इसके खिलाफ फलस्वरूप या तो क्रिमिनल केस के इसके ऊपर हम दर्ज कराएंगे, या फिर इसका जो प्रोसीडिंग्स के बाद इसको कंफर्म है कि हम इसको रिमूव, डिसमिसल या कंपलसरी रिटायरमेंट करेंगे, ऐसे मामले भी भी हम सस्पेंशन करते हैं। ये हमारा एक और कारण हो गया। Certain types of misendeavour where suspension may be desirable. इसके अलावा कुछ और परिस्थितियां हैं जिसमें निलंबन वांछनीय हो जाता है, जो जिसमें दर्शाया गया है any offence or conduct involving moral turpitude, नैतिक अधमता का जो मामला है, मॉरल टर्पिट्यूड का मामला है, अगर वहां दिखता है कि इसने ऐसा कोई कंडक्ट किया है कर्मचारी ने जो मॉरल टर्पिट्यूड का है, नैतिक अधमता का मामला है, उसमें सस्पेंड किया जाएगा। इसके बाद है सर, भ्रष्टाचार, सरकारी धन का गबन, दुरुपयोग, आय से अधिक संपत्ति, disproportionate possession of disproportionate assets, ये भी एक बहुत बड़ा मामला होता है। Misuse of official power for personal gain, आय से अधिक संपत्ति का मामला, व्यक्तिगत लाभ के लिए आधिकारिक शक्तियों का दुरुपयोग करना, सरकारी धन का गबन, ये तो बहुत बड़े बड़े मामले हो गए, ऑब्वियसली इसमें सस्पेंड नहीं करना पड़ेगा आपको। इसके बाद serious negligence, dereliction of duty resulting in considerable loss of government, गंभीर लापरवाही और कर्तव्यों में लापरवाही के परिणाम स्वरूप सरकार को काफी बड़ा नुकसान हो रहा है, डेजर्शन ऑफ ड्यूटी, कर्तव्य से विमुख, मतलब आपने ड्यूटी छोड़ के भागे, गायब हो गए, ड्यूटी प्लेस ही छोड़ दिया आपने, बिल्कुल आपने कर्तव्य से बिल्कुल आप परे आपने काम किया, विमुख हो गए आप, ये एक मामला उठता है। इसके बाद आता है रिफ्यूजल और deliberate failure to carry out written orders of superior officer. आपको लिखित में आदेश मिले हैं आपके सुपीरियर ऑफिसर्स का, ये कई लोग इस तरह का मामला देखते हैं कि वो डिसओबे करते हैं, तो उसमें भी लिखा गया है, ये भी अच्छा पॉइंट है, refusal और deliberate failure to carry out, कोई भी कर्मचारी है अपने जो सुपीरियर अधिकारी है उनका लिखित आदेश मानने में इनकार करता है, देरी करता है, विफलता उसकी रहती है जानबूझकर, तो भी सस्पेंड किया जा सकता है। ये हमारे कोई पॉइंट है। तो SUSPENSION में अभी तक शायद तीन ही पॉइंट लोगों को मालूम था, लेकिन इसके अलावा काफी सारे पॉइंट्स बताए हैं, तो ये हमारा SUSPENSION हो गया है। SUSPENSION के बारे में बता दूं आपको, लोगों को गलतफहमी, SUSPENSION हमेशा प्रोस्पेक्टिव डेट से होगा। ये जो हमारा पहला SUSPENSION था, ये हमारा circumstances under which railway servant may be placed under suspension, ये हमेशा प्रोस्पेक्टिव डेट, यानी आज किसी कर्मचारी को सस्पेंड किया है तो आज से ही होगा वो, कल से यस्टरडे या बोला आज हमारी सत्ताईस ग्यारह है तो ये नहीं कि छब्बीस से करें या बीस ग्यारह, बैक डेट से नहीं होगा। ये SUSPENSION जो मैंने बताया ए में, ये हमेशा प्रोस्पेक्टिव डेट से ही होगा। और जो अब मैं बता रहा जा रहा हूँ ये बैक डेट से होगा, डीप SUSPENSION, यानी किसी भी कर्मचारी को आपको अगर सस्पेंड करना है ऐसा वन से, तो आपको प्रोस्पेक्टिव डेट यानी आज से ही करना है, और अगर आपको बैक डेट से करना है तो फिर आपको deemed suspension S F two issue करना पड़ेगा। ये भी मैं क्लियर कर दूंगा आपको, S F two back date से होगा। तो इसमें बताया है कि in terms of five two, five one हमारा SUSPENSION था, फाइव टू हमारा डीम्ड SUSPENSION था, रेलवे जो डी आर रूल है सिक्सटी एट का। तो a railway servant shall be deemed to have been placed under suspension by an order of competent authority in the following cases. Rail सेवा अनुशासन एंड अपील नियमावली के नियम पाँच दो के अनुसार एक रेलवे सेवक को निम्नलिखित मामलों में सक्षम अधिकारी के आदेश द्वारा निलंबित किया जाता है। जो सर्कमस्टेंसेस हैं उसके बारे में बताया हुआ है। With effect from the date of his detention, if he is detained in custody, uh, custody whether on a criminal charge or otherwise for a period exceeding forty hours. किसी भी कर्मचारी को अगर हिरासत में रखा जाता है किसी भी कारण से, तो अड़तालीस घंटे से अधिक अगर वह हिरासत में रहा तो उसको सस्पेंड किया जाएगा हिरासत में रखने की तारीख से, अड़तालीस घंटे के बाद से नहीं। अड़तालीस घंटे से पहले अगर छूट गया तो फिर आपको सस्पेंड करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर अड़तालीस घंटे पूरे हो गए तो जब से वो कन्विक्शन में आया, फॉर एग्जांपल आज हमारा सत्ताईस तारीख है, आज अगर सुबह दस बजे उसको हिरासत में रखा जाता है तो आज सत्ताईस के बाद अट्ठाईस उनतीस, तो उनतीस के उनतीस को दस बजे उसके अड़तालीस घंटे होंगे, लेकिन SUSPENSION आज से ही माना जाएगा सत्ताईस तारीख से। अड़तालीस घंटे के बाद फिर बैक डेट से आपका आज के आज माना जाएगा।
फिर है with effect from the date of his conviction if he in the event of conviction for an offence he is sentenced to a term of imprisonment exceeding 40 hours and is not forthwith dismissed, removed and compulsory retirement consequent to such conviction. यदि किसी कर्मचारी को उसके अपराध की वजह से, उसके अपराध साबित होने की वजह से उसको कारावास की सजा 48 घंटे से अधिक कारावास की सजा सुनाई जा सक जाती है और उसको इमीडिएटली हम डिसमिस, रिमूव, कंपल्सरी रिटायरमेंट नहीं कर सकते। ऑब्वियसली इमीडिएटली हम कर नहीं सकते क्योंकि हमारे यहाँ प्रोसीजर है कि हम 14 वन देते हैं, शोकॉज नोटिस देते हैं, 10-15 दिन का टाइम देते हैं, तो ऑब्वियसली इमीडिएटली नहीं कर सकते हैं। तो उसको जैसे ही सजा सुनाई दी है वहाँ से उसको जो है डीम्ड सस्पेंशन माना जाएगा। ये हमारा सी पॉइंट आता है। के बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बहुत कम लोगों को मालूम है, मैंने बता दूँ आपको कि it shall be the duty of government servant who may be arrested for any reason irrespective of the period of detention to intimate the fact of his arrest and the circumstances connected herewith to his official super superiors promptly, even though he, he might have been subsequently been released on bail. ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। हमारे रेलवे में मैं देखा है कि कई लोग को अरेस्ट किया जाता है किसी भी कारण से, फिर वो बेल पे आ भी जाते हैं। इवन मैंने देखा है दो दो तीन तीन महीने अरेस्ट रहे, फिर आते हैं, लेकिन इंटीमेशन नहीं देते सरकार को। तो ये एक सीरियस लैप्स है on the part of railway employee. तो ये बहुत कम लोगों को मालूम है। मैंने कहा इस वीडियो थ्रू ये बता दूँ मैं आपको कि कोई भी कर्मचारी किसी भी कारण से गिरफ्तार किया जाता है तो उसका ये कर्तव्य होगा कि वह हिरासत में की अवधि की परवाह किए बिना, यानी ऐसा नहीं कि कोई कर्मचारी है उसको 48 घंटे होने के बाद ही वो इंटीमेट करेगा। अगर एक बार हिरासत में हो गया है, इवन वो आधा घंटा भी रहा है हिरासत में, तो उसको इमीडिएटली अपने सुपीरियर वरिष्ठ अधिकारियों को बताना है। जो तथ्य अपनी गिरफ्तारी के तथ्य उसे जुड़ी परिस्थितियों की जानकारी तुरंत अपने आधिकारिक वरिष्ठ अधिकारी को दे, भले ही उसके बाद जमानत पे रिहा कर दिया जाए। तो यानी कोई भी कर्मचारी को अरेस्ट होते ही इमीडिएटली अपने सुपरवाइजर को बताना है, ठीक है, जो भी रीजन रहे, लेकिन आपको 48 घंटे का वेट नहीं करना है। Failure on the part of railway servant to so inform his official superior will regard as suspension, suppression of material information and will render him liable to disciplinary action on this ground alone apart from the action that may be called for one on the outcome of the police case against him. Railway कर्मचारी की ओर से अपने वरिष्ठ अधिकारी को सूचित करने में विफलता को महत्वपूर्ण जानकारी का दमन या छुपाना माना जाएगा और उसे पुलिस मामले के नतीजे पर आवश्यक कार्रवाई के अलावा केवल इस आधार पर उसके खिलाफ अनुशासनिक कार्रवाई के लिए उत्तरदायी ठहराया जाएगा।
तो अगर कोई कर्मचारी है, अगर उसको पुलिस ने अरेस्ट किया है, उसने नहीं बताया रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन को, तो उस मामले में ये माना जाएगा कि उसने जो तथ्य हैं वो छुपाए हैं और उसके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की जा सकती है, इररेस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि पुलिस यानी कि कोई कर्मचारी मान लीजिए उसने कोई चोरी की बाहर या कोई मर्डर किया या कुछ भी रहा मामला रहा उसको और वो अरेस्ट हो गया है, उसने नहीं बताया है, तो हम उसके खिलाफ डिपार्टमेंटल एक्शन ले सकते हैं। लेकिन हमारे को, मैं एक चीज़ क्लियर कर दूँ, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हमारे यहाँ पे मैंने देखा है कि कोई कर्मचारी है वो खासतौर से डाउरी के केसेस में कई मामले अरेस्ट होते हैं या मर्डर का चार्ज लगा हुआ उसके ऊपर, एलिगेशन लगा हुआ है और वो अरेस्ट हो गया है। तो डाउरी जो केस है, दहेज के का केस है, दहेज हत्या का केस है या कोई मर्डर का केस है या कोई चोरी का केस है, तो उस केस में लोग चार्जशीट देते हैं और चार्जशीट के अंदर लिखते हैं कि इस आदमी ने दहेज का एलिगेशन लगाते हैं या मर्डर का लगाते हैं। तो मेरा पर्सनल व्यू है, मैं बता दूँ कि प्लीज़ आप उसके ऊपर ये केस ना लगाएँ, वो तो पुलिस केस कर ही रही है, तो आपको वहाँ पूरी इंक्वायरी चल रही है, आपको इंक्वायरी नहीं है। लेकिन हाँ, आपको चार्जशीट देनी है तो अगर उस कर्मचारी ने इंटीमेट नहीं किया है तो चार्ज सिर्फ यही लगाए हैं कि उसके ऊपर कि भाई इस कर्मचारी को हिरासत में रखा गया था और उसने इंटीमेट नहीं किया है। It is also a serious offence against the railway servant. इसके अंदर भी मेरे ख्याल से आप उसको रिमूव कर सकते हैं आप तो। तो आप किसी भी कर्मचारी के खिलाफ अगर एलिगेशन चार्जशीट दायर करते हैं तो चार्जशीट में वही चार्ज लगाए जो आप प्रूव करते हो। तो किसी कर्मचारी के खिलाफ अगर दहेज का मामला है या दहेज के खिलाफ हत्या का मामला आ रहा है या मर्डर का आ रहा है तो आप प्रूफ कर ही नहीं सकते हो और आपको करना भी नहीं है, उसके लिए कोर्ट है ऑलरेडी, और कोर्ट में भी नेचुरल जस्टिस की तरह उसको पूरा मामला मिलता है। तो आपको सीधा जब भी कोर्ट का डिसीजन आएगा, आपको जो हमारे नियम है चौदह एक फोर्टीन वन, उसके तहत अगर कन्विक्शन आता है, उसको सजा आती है, तो आपको फोर्टीन वन के तहत आप सीधा एनआईपी आपको इशू करना है जो कि रूल सिक्स में है। तो आपको वापस के खिलाफ अगर मान लीजिए किसी के ऊपर डाउरी का या डेथ का या मर्डर का जो भी केस आ रहा है और उसके अंदर आप वापस वो चार्ज लगा के दोबारा प्रूव करने की आपको जरूरत नहीं है क्योंकि वो कोर्ट में होगा। तो आपको अगर चार्जशीट देनी है तो आपको चार्जशीट में चार्जशीट दीजिए, अगर उसने फैक्ट जो है छुपाए हैं अब नहीं बताया उसको, तो आपसे चार्ज ये लगाइए कि कर्मचारी को जो है पुलिस ने हिरासत में रखा था और कर्मचारी ने ये तथ्य एडमिनिस्ट्रेशन में छुपाया, विच इज वॉयलेशन ऑफ ये जो हमारा मास्टर सर्कुलर है इसका वॉयलेशन आप लगा के सीधा plus conduct rule one two three जो भी आप लगाना चाहें लगा के सीधा आप चार्जशीट इशू कर सकते हैं। तो ये मैं बता दूं आपको कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जब डील करते हैं तो मेरे ख्याल से ये जो सब्जेक्ट है डीआर सेक्शन के लिए और अधिकारियों के लिए इस तरह के मामले को कैसे डील करना है उस तरह के मामले में ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका आ जाएगा। Railway servant will be deemed to have been placed under suspension in the following circumstances also. एक रेल कर्मचारी को निम्नलिखित परिस्थितियों में भी निलंबित माना जाएगा। तो एक तो हमने निलंबन की कंडीशंस बता दी हैं, उसके अलावा और सरकार ने बताया कि where penalty of dismissal, removal, compulsory retirement from service imposed upon a railway servant under suspension is set aside in appeal or on revision under the rules and the cases is remitted for further inquiry or action or with any direction other direction the order of suspension shall be deemed to have been continued in force on and from the date of the original order of dismissal, removal, compulsory retirement and shall remain in force until further orders. मान लीजिए कोई कर्मचारी है, उसको डीए ने, डिसिप्लिन अथॉरिटी अनुशासनिक प्राधिकारी ने dismissal, removal and compulsory retirement को पेनल्टी दिया है, इसको कर्मचारी ने अपील किया है या अपील में भी मान लीजिए स्टैंड गुड रखा है और रिवीजन किया है, तो या तो अपील पे या रिवीजन अथॉरिटी अगर पेनल्टी को सेट असाइड कर देती है और वापस वो रेमिट बैक करती है, सेट असाइड करके। देखिए कई इसमें दो बातें होती है आपको डीआर के अंदर। कई बार तो क्या करती है अथॉरिटी सीधी रिमूवल डिसमिसल को सेट असाइड करके सीधा वो एनआईपी दूसरी एनआईपी लगाती है, लगा देती है। फॉर एग्जांपल आपका रिमूवल किया तो आप डिसमिसल कर दिया, या सीधा आप उसकी रिडक्शन की पेनल्टी दे दी आपको, या माइनर पेनल्टी दे दिया, या आपको सीधा ड्रॉप कर दिया चार्जेस, तो ठीक है, अलग कहानी है। लेकिन अगर अथॉरिटी उसको बोलती है कि उसको लगता है कि, मैं बता दूँ आपको कि अपीलेट अथॉरिटी और रिवीजन अथॉरिटी की एक और जो ड्यूटीज हैं वो, वो ये है कि उनको ये देखना है कि जो डीआर की प्रोसीडिंग्स हुई है वो एज पर डीआर रूल 1968 की जो प्रोसीडिंग्स है, जो नेचुरल जस्टिस कर्मचारी को देना है वो दिया नहीं दिया है, कोई इसके अंदर फ्ला तो नहीं रह गया डीआर प्रोसीडिंग्स में। और अगर उनको लगता है अपीलेट अथॉरिटी और रिवीजन अथॉरिटी को कि भाई इसमें कुछ कमी रह गई है, तो वो क्या करेंगे कि वो कर सकते हैं कि वो जो पेनल्टी दिया है उसको सेट असाइड करके दोबारा जो लोअर अथॉरिटी है जिसने इसको रिमूव डिसमिसल किया, डिसमिसल अथॉरिटी या अपील अथॉरिटी, उसको बोल सकती है दोबारा आप इस पर्टिकुलर जो तथ्य है उसकी इंक्वायरी दोबारा करें, दोबारा उसमें इन्वेस्टिगेशन करें, जो भी मामला उनको ठीक लगता है। तो ऐसे मामले में जहाँ अथॉरिटी जो है उसके पेनल्टी को सेटाइज करके फर्दर इंक्वायरी करने की और कुछ बात करती है, केस को रिमिट बैक करती है, तो ऐसे मामले में उसको जिस दिन से रिमूव किया था डिसिप्लिन अथॉरिटी है वहां से उसको डीम सस्पेंशन माना जाएगा जब तक कि इंक्वायरी पूरी हो नहीं जाती और अगले आदेश उस केस के ऊपर नहीं दिए जाते हैं। तो ये मैं बता दूं आपको कि अगर discipline appellate authority revision authority direct NIP ही चेंज कर देती है, पेनल्टी कम करके सीधी रिडक्शन देती है, तो वहां तो बात खत्म हो जाती है आपकी। लेकिन को सिर्फ सेटिस्फाइड किया है और फर्दर इंक्वायरी के अगर आदेश दिए हैं, तो चूंकि फर्दर इंक्वायरी आदेश दिए हैं तो फिर कर्मचारी का जो वो है वो है वो सस्पेंशन में रहा, रहेगा और उसको हम जो है सब्सटेंस अलाउंस को दिए देंगे उस दौरान जब तक कि उसका नए आदेश नहीं आते हैं। ये हमारा रूल है फाइव थ्री। इसके अलावा एक और सेम मामला है, मिलता जुलता ही है, इसमें भी क्या है, वेयर पेनल्टी और डिसमिसल, रिमूवल और compulsory retirement from service imposed on railway servant is set aside और डिक्लेयर्ड और rendered void in consequence of or by decision of a court of law and disciplinary authority on consideration of the circumstances of the case decide to hold a further inquiry against him on the allegation on which the penalty of removal, dismissal and compulsory retirement was originally imposed, the railway servant shall be deemed to have been placed under suspension by the competent authority from the date of the original order of dismissal, removal and compulsory retirement and shall continue to remain under suspension until further. तो ये जो आपका वन थ्री वन और थ्री टू ये दोनों में बता दूँ आपको लगभग सेम है आपके। थ्री वन में अपीलेट अथॉरिटी और रिवीजन अथॉरिटी जो पेनल्टी को सेटिस्फाइड करती है और फर्दर इंक्वायरी की बात करती है, और थ्री टू में मामला मान लीजिए जो है कर्मचारी ने अपील किया, रिवीजन किया और रिवीजन में भी अगर स्टैंड गुड रखा डिसमिसल रिमूवल कंपलसरी पेनल्टी को, फिर फर्दर उसके बाद कर्मचारी अगर कोर्ट में जाता है तो कोर्ट में अगर कर्मचारी की जो पेनल्टी दी थी कोर्ट उसको सेटिस्फाइड कर देती है और फर्दर इंक्वायरी की बात करती है, तो वापस सेम मामला थ्री वन की तरह आएगा कि इसको अगर दोबारा इंक्वायरी मतलब कुछ प्रोसीजर लैप्स रह गया है, कुछ कमी रह गई और कोर्ट उस चीज़ को पकड़ती है और आदेश देती है कि नहीं आपने यहाँ से नहीं किया है। मेरे पास भी केस आया था जिसमें भी सेम यही कहा था कि रूल टेन से दोबारा उसको करने को बोला था। कई बार रूल नाइन बोलती है, रेलवे कोर्ट बोलती है कि नहीं इसकी इंक्वायरी में ये लैप्सेस हैं, आप दोबारा इंक्वायरी कराइए। तो इस तरह के मामले में अगर कोर्ट आदेश देती है कि दोबारा हमको इंक्वायरी करनी है या कोई पार्ट हमको इंक्वायरी करना है या किस स्टेज से इंक्वायरी आगे करना है, तो ऐसा कोई भी मामला होता है जहां आपको दोबारा इंक्वायरी करनी है और दोबारा उस पर डिसीजन लेना अथॉरिटी को, तो जिस डेट से रिमूवल डिसमिसल या कंपल्सरी रिटायरमेंट दिया गया है वहां से उसको वापस डीम सस्पेंशन में रखा जाएगा। ये हमारा रूल फाइव फोर बोलता है। इसके अलावा कुछ और इंस्ट्रक्शन है, instruction regarding placing railway servant under suspension in specified circumstances. कुछ, कुछ विशेष मामले हैं जिसके अंदर भी कर्मचारी को सस्पेंशन में रखा जाता है, ये भी बहुत कम लोगों को मालूम है। बता दूं आपको, if a case has been registered by the police against the railway servant under section 304B of IPC, that is in case of dowry death. दहेज हत्या का मामला अगर किसी कर्मचारी के खिलाफ रजिस्टर किया पुलिस ने, then he shall be placed under suspension in the following circumstances by the competent authority invoking the provision of sub rule 1 2 of rule 5 of railway servant discipline appeal rules. यानी कि किसी यदि पुलिस ने किसी कर्मचारी के खिलाफ आईपीसी की धारा 304 बी के तहत यानी दहेज हत्या के मामले में मामला दर्ज किया है, तो सक्षम अधिकारी जो हमारे डीआर रूल की जो नियम है उसके हिसाब से निलंबित कर सकते हैं। और क्या है नियम? If the railway servant is arrested in connection with the registration of police case, he shall be placed under suspension immediately irrespective of the period of detention. तो ये एक विशेष मामला मैं बता दूं आपको, नॉर्मल केस में पुलिस अरेस्ट करती है तो अरेस्ट करने के 48 घंटे के बाद आपको सस्पेंड किया जाता है, डीम सस्पेंशन। ये स्पेशल केस में अगर दहेज हत्या वाला मामला है और आपके खिलाफ पुलिस केस रजिस्टर करती है तब 48 घंटे की वेट करने की जरूरत नहीं है, इमीडिएटली सस्पेंशन किया जाएगा अगर मामला दहेज हत्या का है तो। इसके अलावा ये भी कहा गया, if he is not arrested, अगर अरेस्ट नहीं किया गया, he shall be placed under suspension immediately on submission of police report under sub section 2 of section 173 of code of criminal proceeding 1973 to the magistrate. If the report Reports prima facie indicate that the offence has been committed by the government servant. यदि कर्मचारी को गिरफ्तार नहीं किया गया है तो दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 173 की उपधारा दो के तहत मजिस्ट्रेट को पुलिस रिपोर्ट प्रस्तुत करने पर तुरंत निलंबित कर दिया जाएगा यदि रिपोर्ट प्रथम दृष्टया इंगित करती है कि अपराध सरकारी कर्मचारी द्वारा किया गया। यानी कि एक मामला तो ये हुआ कि किसी भी कर्मचारी के ऊपर दहेज हत्या, दहेज की वजह से हत्या की गई है, ये मामला आया और पुलिस ने अरेस्ट कर लिया उसको, तो 48 घंटे का वेट नहीं करना है, उसको सस्पेंड किया जा सकता है। उसके अलावा अरेस्ट नहीं भी किया है लेकिन एक रिपोर्ट प्रेस किया है पुलिस ने, जो भी इसमें धाराएँ बताई है उसके तहत मजिस्ट्रेट को, और उसमें रिपोर्ट में ये बताया प्राइमा फेसी कि भाई जो हत्या हुई है वो दहेज के कारण हुई है और इसमें जो सरकारी कर्मचारी है वो प्राइमा फेसी जो है प्रथम दृष्टि जो मामला लगता है कि भाई इसने हत्या की है, तो इस तरह का रिपोर्ट है तो भी सस्पेंड किया जाएगा irrespective of the fact whether he has been arrested और नॉट. यानी उसको हिरासत में लिया हो नहीं लिया हो उसकी कोई जरूरत नहीं है। अगर उसके खिलाफ प्रथम दृष्टया मामला बनता है कि दहेज हत्या जो हुई है उसमें कहीं ना कहीं सरकारी कर्मचारी उसमें लिप्त है, इस तरह के अगर रिपोर्ट पुलिस सबमिट करती है मजिस्ट्रेट को जो भी धारा है उसके तहत, तो भी उसको डीम सस्पेंशन किया जा सकता है। In the following types of cases, there may be adequate justification for placing the concerned employee under suspension where on the request received from CBI or otherwise at the stage indicated against the each type cases. <laughs> तो कुछ मामले बता दिए हैं, इसके बाद दहेज हत्या का मामला आ गया और अब एक मामला जो ये भी बहुत कॉमन मामला है कि कई बार ऐसा होता है कि सीबीआई या एसीबी या दूसरी जो एजेंसीज हैं वो रेलवे को नोटिस देती है, लेटर लिखती है कि भाई कर्मचारी इस इस मामले में लिप्त पाया गया है उसको आप सस्पेंड कीजिए। तो ऐसे मामले में भी सस्पेंड करने का उचित बनता है। क्या है? In case where a trap has been laid to apprehend a government servant while committing an act of corruption, usually receiving illegal gratification, and the government servant has been so apprehended. यदि किसी कर्मचारी के खिलाफ कोई भ्रष्टाचार का मामला बनता है और कर्मचारी जो इलीगल ग्रेटिफिकेशन मतलब अवैध रूप से जो पैसा लेते हुए वो पाया गया हो, उसको पकड़ा गया उसको, तो अगर रिश्वत लेते हुए किसी कर्मचारी के खिलाफ कोई ट्रैप किया है एसीबी ने या सीबीआई या जो भी एजेंसी है उसने अगर ट्रैप किया है उसको और कर्मचारी को पकड़ा है तो उस मामले में भी सस्पेंड करने का सीधा नोटिस आता है आपको सीबीआई या एसीबी या जो भी एजेंसी है, तो कर्मचारी को सस्पेंड किया जाएगा। उसके बाद in case where on conducting search it is found that a government servant is in possession of assets disproportionate to his known source of income. यदि कर्मचारी के खिलाफ आय से अधिक ज्ञात स्रोतों से अधिक संपत्ति का मामला आता है and it appears prima facie that a charge under section 5 I E five one E of Prevention of Corruption Act could be laid against him immediately after the prima facie conclusion has been reached. ऐसे मामले में जहाँ खोज करने पर यह पाया गया कि सरकारी कर्मचारी के पास आय से अधिक स्रोतों से अधिक संपत्ति है, एवं प्रथम दृष्टया ऐसा प्रतीत होता है कि उसके खिलाफ भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम की धारा जो भी है इसके तहत प्रथम दृष्टया निष्कर्ष पर पहुँचने के तुरंत बाद आरोप लगाया जाता है। तो दो मामले हैं, कोई तो एक तो ये मामला आ गया कि कोई कर्मचारी के खिलाफ कोई रिश्वत का मामला बनता है और उसको रिश्वत लेते रंगे हाथ सीबीआई, एसीबीआई जो भी एजेंसी गिरफ्तार करती है, तो इस तरह के मामले में जो भी अथॉरिटी वो रेलवे को लेटर लिखती है कि इसको आप सस्पेंड कीजिए, इसको हमने पकड़ लिया है, गिरफ्तार कर लिया है। दूसरा, किसी कर्मचारी के खिलाफ भी करप्शन की कंप्लेंट आती है और करप्शन कंप्लेंट के बाद अगर उसकी खोज इन्वेस्टिगेशन किया जाता है, जाँच पड़ताल के बाद पता चलता है कि उसके पास आय आय से अधिक स्रोत हैं और उसका मामला जो रजिस्टर किया जाता है, जो भी भ्रष्टाचार का जो करप्शन एक्ट है, प्रिवेंशन करप्शन एक्ट के तहत मामला उसके खिलाफ रजिस्टर किया जाता है, तो भी उसको सस्पेंड किया जाएगा। ये कुछ मामले और भी हैं। In case where a charge sheet accusing a government servant on a specific act of corruption or any other offense involving moral turpitude has been filed in a criminal court. तीसरा मामला है, ऐसे मामले में जहाँ किसी सरकारी कर्मचारी पर भ्रष्टाचार के विशिष्ट कृत्यों या नैतिक अधमता मॉरल टर्पिट्यूड से जुड़े किसी अन्य अपराध का आरोप लगाते हुए आपराधिक अदालत में आरोप पत्र दायर किया गया हो। यदि किसी कर्मचारी के खिलाफ चार्जशीट आपने दायर कर दी है क्रिमिनल केस में और वो चार्जशीट जो है उसकी स्पेशल एक्ट करप्शन है या कोई मॉरल टर्पिट्यूड से कनेक्शन में है तो भी इसको सस्पेंड किया जा सकता है। तो ये सस्पेंशन, डीम सस्पेंशन, सस्पेंशन के क्या प्रभाव है उसके ऊपर एक छोटा सा वीडियो बनाने की कोशिश की है। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा, काफ़ी सारी बातें आपको जानने को मिली होगी। और इस तरह और भी पीछे अगला पार्ट आएगा हमारा पार्ट टू, जिसमें हम बात करेंगे कि रिव्यू ऑफ द केसेस है कि 90 डेज के बाद भी किसी को सस्पेंशन करना है, रखना है तो हमको क्या करना है, सस्पेंशन के दौरान सस्पेंशन अलाउंस के क्या नियम है, क्या डिडक्शन हम करेंगे, एक्सपार्टी प्रोसीडिंग्स, और उसके बाद termination of suspension, revocation of suspension और ट्रीटमेंट ऑफ सस्पेंशन, ये हम अगले पार्ट में हम करेंगे। उम्मीद आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। प्लीज़ अगर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you.